आज बात करेंगे एप इसी बॉलर में लगने वाले बेट कोईल टुप्स की बारे में क्या होता है बेट कोईल टुप्स सबसे पहले जो बेट कोईल टुप्स बना होता है कार्बन एस्टी सेंबलेस टुप्स होती है इसका जो बेट कोईल ट्यूब की जो माटेरियल होती है वो होती है SA210GRA1 इसके जो बेट कोईल ट्यूब की जो आउटर डाय होती है वो होती है 51 mm और बेट कोईल ट्यूब की जो थिकनेस होती है वो 6.3 mm बेट कोईल ट्यूब की जो टाइफ होती है वो होती है इन लाइन यूबेंट MS इस्टड्स इसमें इस्टड्स की जो डाया होती है वो 13 13 mm की होती है यह बेट कोईल ट्यू फरनेश के अंदर फरनेश या फिर कंबस्टन चेंबर के अंदर इस तरह से अरेंज होता है जैसे आप इस डायग्राप में देख रहे हैं इसमें दो हेडर ह होते हैं पहला टॉप बेट कोईल हेडर होता है और दूसरा होता है बाटम बेट कोईल हेडर इस हेडर के जो मटेर होता है वो होता है एस ए वन जीरो सिक्स जी आर बी टॉप जो बेट कोईल हेडर होता है उससे वाटर वार पेनल कनेक्ट रहता है ठीक है यह बेट कोईल ट्यूब एक यह ओपरेशन के कोईल की तरह काम करता है जिसमें वाटर ही ओपरेट होता है और साथ ही जो बॉयलर की हीटिंग सर्फेस एरिया को यह बढ़ाता है ताकि हाई हीट्रेट एचिव कर सके इसमें चोटे चोटे एक्टर्स लगे होते हैं कि क्या होता है जब फर्नेस के अंदर हाई एरोजन वाले बेड मोटरियल फूडाइस होता है और अगर इस्टर्स नहीं होगा तो बेड मोटरियल डारेक्ट ब देमेज हो सकता है तो इसलिए इसमें बेट इसमें इस में बेड्ट ड्स थूफ करता है ही ट्र पर सर्पेस को तो इस तरह से जो इस तरही से बेट कोहिल को डेमेज होने से ये बचाता है